दोस्तों अगर आपके भी घर में लगा है सदा बहार का पौधा तो आपके रॉंगटे खड़े हो जाएंगे सदा बहार फूल के कुछ ऐसे डरावने रहस्य जो कोई आपको नहीं बताएगा यह पौधा हर कोई अपने घर में लगाता है लेकिन इसके फायदे और नुकसान के बारे में कोई नहीं जानता यदि आपने भी लगा रखा है घर में सदा बहार का पौधा या गलती से घर में उगा आया है तो तुरंत करें ये काम नहीं तो बहुत पच्चताओगे, सदा बहार के पौधे में होती है, यह एक चीज आज ही जान लो, गलती से अगर आपने भगवान को चढ़ा दिया है, तो जरूर देखें, दोस्तों सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दे, लाइक करने का कोई चार्ज नहीं लग और दोस्तों आपको बता दें कि सदा बहार का जो पौधा होता है, उसमें कई फूल खिलते हैं, इसी के साथ आपको बता दें कि सदा बहार का जो पौधा होता है, वो बहुत आसानी से उग जाता है, और इसे कहीं पर भी आप बहुत आसानी के साथ उगा सकते हैं, दोस्तो आपको बता दें सबसे बड़ी बात कि ये जो सदा बहार के रंग बिरंगे फूल है ना ये आपकी किस्मत को बदल देंगे आपकी किस्मत को रातों रात चमका देंगे जी हाँ दोस्तों जिस तरह से ये रंग बिरंगे फूल होते हैं और जैसे ये रंग बिरंगे कलर के होते हैं उसी तरह से ये तुम्हारी जिन्दगी में भी रंग बिरंगे रंग भर देंगे दोस्तों आप एक बार इस पौधे के उपाय को जरूर आजमा कर देखें और इसके लाभ भी आप स्वयम देख लेंगे अगर आप भी अपने जीवन में बहुत मेहनत करते हैं बहुत प्र लाजब देखें लाग अर अगर उसे उसमें नुकसान होने लगे और उसका वो व्यापार न चले तो व्यक्ती बहुत परिषान हो जाता है और वो सोचने लगता है कि अब इस व्यापार को मैं बंद ही कर देता हूं अब इस काम को करने से कोई फाइदा नहीं है, जब इस काम से मुझे कोई मुनाफा ही नहीं हो रहा है, मेरी आर्थिक स्थिती अच्छी हो ही नहीं पा रही है। फिर व्यक्ती परेशान होकर सोचता है कि चलो, हटाओ रहने दो इस काम को अब हम हटा देते हैं, बंद कर देते हैं, कोई दूसरा काम कर लेते हैं और इसी तरह से व्यक्ति काम भी बदलते रहते हैं बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन उसके बावजूद उनको सफलता प्राप्त नहीं हो पाती है जैसा वो चाहते हैं, उनकी मनो कामना पूरी नहीं हो पाती है उनका व्यापार नहीं चल पाता है तो अगर आप भी अपने जीवन में कोई व्यापार कर रहे हैं और आपको बार-बार उसमें नुकसान देखने को मिल रहा है या जो भी काम आपने शुरू किया है, वो काम आपका नहीं चल पा रहा है जीश चीज को लेकर आप बहुत ज़्यादा परिशान है किसी विशेश क्षेत्र में आपने तैयारी कर रखी है लेकिन उसमें भी आपको सफलता प्राप्त नहीं हो पा रही है तब आपको एक बार सिर्फ एक बार इस उपाय को जरूर करके देखना चाहिए आप इसके परिणाम और इसके लाब, इसके चमतकारी लाब आप खुद देख लेंगे इसी के साथ दोस्तों इस उपाय को वो लोग भी कर सकते हैं जिनके सर पर बहुत ज्यादा करजा हो गया है या जिसने किसी से बहुत ज्यादा उधार पैसा ले लिया है और वो उस उधार को चुकाने में सक्षम नहीं है, चुका नहीं पा रहे हैं लेकिन कभी-कभी होता ये है कि व्यक्ति चाहे कितनी भी मेहनत कर ले, उसके बाद उसको सफलता प्राप्त नहीं हो पाती है। और दूसरी तरफ ऐसे भी लोग होते हैं, जो दिन रात मेहनत करके धन कमाते हैं, लेकिन उनके हाथ में धन आते ही बहुत तेजी के साथ वो धन उनका चला जाता है। और देखिए, उधार व्यक्ति कभी भी अपनी मर्जी से तो लेता नहीं है। जब व्यक्ति के ऊपर बहुत ज्यादा परेशानी आ जाती है, उसके जीवन में बहुत सारे कश्ट आ जाते हैं, जिसके चलते उस व्यक्ति को अपना घर चलाने के लिए और बहुत सारी आवश् जिना आता है, समस्याएं और परेशानियां खत्म होने का नाम ही नहीं लेती है, जिसके चलते उसके सर पे करजा बढ़ता ही चला जाता है, और वो उस करजे को चुकाने में धीरे धीरे असक्षम होता चला जाता है, उस करजे को चुकाने में उसे बहुत दिक्कतों का सामन करना पड़ता है। या कभी-कभी व्यक्ति इतना ज्यादा भी कर्ज में डूब जाता है कि उसके बस के बाहर हो जाता है। कर्जे को अपने सर से उतारना। जीहां दोस्तों तो अगर आपके जीवन में भी ऐसी कोई समस्या है तो आपको ये उपाय जरूर ही कर लेना दोस्तों हम आपको बताएंगे ऐसे चमतकारी फूल के बारे में ऐसे लाभधायक फूल के बारे में जिसका उपाय यदि आप कर लेते हैं तो आप खुद देखेंगे कि कितने ज्यादा चमतकारी लाभ उस पौधे के है। यदि इसका सही प्रकार से उप्योग किया जाए उपाय किया जाए और भगवान को ये फूल अर्पित कर दिया जाए तो यकीन मानिये आपके जीवन की सारे कश्ट, सारी परेशानिया तो दूर हो ही जाएगी साथ ही साथ जो भी आपकी मनो कामना है वो बहुत जल्दी पूरी हो जाएगी। इसी के साथ दोस्तों आपके जीवन में अगर धन से जुड़ी समस्याएं बन चुकी हैं, आपके जीवन में धन आना बंध हो गया है। अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में आपके घर में धन की वर्षा होने लगे तो आपको कुछ भी नहीं करना है। सिर्फ इस पौधे को अपने घर में लेकर आना है। और जब आप इस पौधे को अपने घर में लेकर आएंगे, अपने घर में लगाएंगे, तो ये खुद ही धन को खीच कर आपके घर में ले आएगा। दोस्तों इस उपाय को करने के बाद जब भी आप जो काम करेंगे ना उसमें आपको सफलता प्राप्त ना तो उससे भी आपको कई गुना लाब प्राप्त होगा। तो आज की वीडियो में हम आपको तीन से चार उपाय ऐसे बताएंगे जो सदा बहार फूल के ही उपाय है। और जिन उपायों को यदि आप कर लेते हैं तो आपको कई गुना लाब इन उपायों का मिल जाएग तो आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको जो भी उपाय हम आपको बताएंगे उन्हें बहुत ध्यान पूर्वक सुनना है और उपायों को अच्छे से समझ के करना है जिससे कि आप से कोई भूल चूक ना हो। बिलकुल अच्छे से आप वीडियो को पूरा देखें और उपायों को अच्छे से समझ लें तभी आपको ये उपाय लाभ देंगे। अगर बात कर ले पीपल के पेड़ की तो उसमें साक्षात श्री हरी विष्णु का वास माना गया है और समस्त देवी देवताओं का वास भी पीपल के पेड़ के अंदर माना जाता है और अगर हम बात करें समी के पेड की तो समी का जो पेड होता है उसे शनिदेव की तरह ही देखा जाता है कहा जाता है कि शनिदेव का उसमें वास होता है और अगर बात करें आँखड़े के पेड़ की तो यानि कि हम जब आँखड़े का पेड़ देखते हैं उसे निहारते तो ऐसा लगता है कि गजानन को हम निहार रहे हैं बेल का पेड हो गया, जो की बहुत ही पूज़निय है, ये आप भी जानते हैं। तो आपको बता दें कि हर पेड की अपनी-पनी दिव्य शक्तियां होती हैं, अपने-पने लाब और अपने अपने चमतकार होते हैं। अब मान लीजिये, किसी भी पेड की जिनमें डैविय शक्ति होती है। उनमें से किसी भी पेड की यदि हम सही प्रकार से पूझा कर लेते हैं, अच्छे से उपायों को कर लेते हैं, तो यकीन मानिए आप अपने जीवन की समस्त समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। और आप अपने जीवन में जो चाहे वो पा सकते हैं, बढ़ी से बढ़ी मनो कामना भी आप अपनी पूरी कर सकते हैं, और अगर हम बात करें सदा बहार के फूल की, तो सदा बहार एक ऐसा फूल है, जो सदा खिलता रहता है, हमेशा ये खिला रहता है, इसी कारण इसे सदा ब प्रियास करेंगे, जिससे की आपको किसी समस्या का सामना ना हो, आप उपायों को बहुत अच्छे से समझ के अच्छे से कर सकें। प्रसन्न करने के लिए बहुत ही कारगर फूल है। सदा बहार का पुष्प होता है, जो फूल होता है। यदि आप इस सफेद रंग के पुष्प को शिवजी को अर्पित करते हैं, तो शनिदेव भी आपसे बहुत प्रसन्न होते हैं। अगर आपके पास सदा बहार के पुष्प है, आपके घर में कोई पौधा लगा है, तो बहुत अच्छा है। लेकिन अगर आपके घर में सदा बहार का फूल नहीं है, पौधा नहीं है, तो आपको अपने आसपास ये बहुत ही आसानी से प्राप्त हो जाएंगे। वहां से भी आप इन फूलों को ले सकते हैं। और या फिर आपको 21 फूल तोड़ कर लानी है, अगर आप 27 फूल तोड़ते हैं, तो उसका उपाय अलग है। और यदि आप 21 फूल तोड़ कर लेकर आते हैं, तो उसका उपाय अलग है। लेकिन हम आपको बताएंगे तो इसलिए विडियो में अच्छे से बने रहें और उपायों को अच्छे से समझें। तो अगर आप 27 फूल तोड़ कर लाएंगे, उसके बाद आपको अपने घर के मंदिर के पास आना है, और आपको लेना है एक दिया और लंबी बाती का आपको एक दीपक जलाना है। दीपक, आप घी का जला सकते हैं, उसके बाद आपको एक लाल रंग का छोटा सा कपड़ा लेना है और लाल कपड़ा वहां मंदिर में आपको बिछा देना है। उसके बाद आप मातारानी को ये माला अर्पित कर दें। उस स्वास्थिक पर रखने है और अगर 27 फूलों की माला आपने मातारानी को अर्पित की है तो 27 ही चावल के दाने आपको उस स्वास्थिक पर रखने है। लेकिन ध्यान रहे कि चावल बिल्कुल भी टूटा फूटा खंडित नहीं होना चाहिए और जब आप चावल स्वास्थिक पर डालेंगे तब भी आपको ओम माहालक्ष्मी नमका जब भी करना है। इसके साथ ही साथ अब जो माला आपने मातारानी को अर्पित की थी वहीं माला आपको इस स्वास्थिक के उपर रख देनी है। आपको रात्री के समय करीब आठ बजे के आसपास आपको करना है। वैसे तो आप सूर्यास्त के बाद कभी भी इस उपाय को कर सकते। मगर आप आठ से नौ के बीच करते हैं तो बहुत ही उत्तम रहेगा। अगर आप 21 माला का उपाय यह कर रहे हैं तो आपको यह उपाय लगातार पांच शुक्रवार को करना है। मतलब एक शुक्रवार कर लिया, फिर उसके बाद दूसरे शुक्रवार कर लिया, तीसरे कर लिया, चौथे कर लिया, पांच वे लगातार जो शुक्रवार पढ़ेंगे, पांच शुक्रवार तक आपको लगातार इस उपाय को करना है। और यदि आप 27 फूलों वाला उप पोर्टली को आपको लेना है, माला तो आपको हर बार नई लेनी है, चावल भी आपको हर बार नई लेने है, लेकिन उसी पोर्टली के अंदर आपको उन सारी चीजों को रखते चले जाना है। पोर्टली को पूरी तरीके से नहीं दबाना है। पोर्टली को आपको जीवन में खुल जाएंगे, जहां से आपको धन प्राप्त होता, रहेगा और जो धन आपको प्राप्त होगा, उसमें निरंतर आपको वृध्धी भी देखने को मिलेगी। और आपको बता दें, इस उपाय को करने से आपके घर में स्थिर लक्षमी का व रहे हैं, तो आपको पांचवे शुक्रवार वाले दिन इस प्रक्रिया को करना है, ठीक है न, इस बात को आप पूरी तरह से समझ लीजिए, तो दोस्तों, ये तो था पहला उपाय जो हमने आपको बताया, बहुत सरल शब्दों में हमने बताने का पूरा प्रयास किया है, तो चलिए, अब बात कर लेते हैं, दूसरे उपाय की. अगर मान लीजिए, आपकी कोई विशेश मनोकामना है, और आपकी कोई मनोकामना आप चाहते हैं, कि पूरी हो जाए, और बहुत लंबे समय से बहुत ज्यादा वक्त से आपकी वो समस्या बनी होई है. आपकी कोई मन धन से जोड़ी कोई समस्या है, कहने का मतलब है कि हर प्रकार की समस्या का उपाय है। पूल आपको नौ लेने हैं और इसी के साथ आपको तांबे के पात्र में तांबे के लोटे में जल लेना है। आठ बार और आपको बता दे। आप श्री शिवाय नमस्तु भ्यम इस मंत्र का जब भी कर सकते हैं, तो आपने जो जल लिया है और जो फूल उसके अंदर डाले हैं, वो दोनों आपको शिवलिंग पर अर्पित कर देने हैं, चरहा देने हैं और ऐसा करते समय जब आपकी जो मनोकामना हो, संतान से जुड़ी हो, व्यापार से जुड़ी हो, धन से जुड़ी हो, स्वास्थे से जुड़ी हो, कैसी भी आपकी मनोकामना हो। दोस्तों आपको बता दें, यह उपाय जो व्यक्ति करता है, उसके जीवन में चाहे जैसा भी दोश हो, कोई भी वास्तु द कोई भी कुंडली दोश हो, वो पूरी तरह से समाप्त हो जाता है। और दोस्तों आपको बता दें, यह उपाय करना है, आपको पाँच सोमवार लगातार ठीक है ना, जब आप पहले सोमवार करेंगे। इस चीज को आप विशेश करके ध्यान रखें तो दोस्तों यदि आप इस उपाय को कर लेते हैं तो आप अपनी कैसी भी मनोकामना पूरी कर सकते हैं इन छोटे सरल से उपायों को करके आपको अपने मन में पूरी सची शद्धा और पूरा विश्वास होना चाहिए तब ये उपाय असर करते हैं दोस्तों आज की विडियो में बस इतना ही मिलते हैं आपसे एक नई विडियो के साथ अगर आपने अभी तक जैकारा नहीं लगाया है तो कमेंट सेक्शन में जैकारा जरूर लगा दीजिए जैकारा लगाने से आपकी जो भी मनोकामना है वो बहुत जल्दी पूरी होती है और साथ ही वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए हमारे चैनल पर पहली बार आए है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ हर हर महादेव जैशिव शंभू